चंडिगड पुलिस में भर्तियों का पिटारा खुल चुका है चंडिगड पुलिस में 13 साल बाद भर्तिया निकली है और पुलिस विभाग में 959 नए कॉंस्टेबल भर्ती किये जाएंगे 31 मार्श 2023 से पहले भर्ति होने की उमीद जताई जा रही है यानि की जो चंडिगड है चंडिगड पुलिस में अगर आप भर्ती होना चाते हैं तो चंडिगड पुलिस में 959 नए कॉंस्टेबल भर्ती किये जाएंगे जिसके लिए 31 मार्श 2023 से पहले ही भरती होने की उम्मीद है यूटी प्रशासक BL पुरोहीत की अगर बात की जाए तो उन्होंने भरती को लेकर सहमती जताई है और भरती को लेकर जल्द ही नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया जाएगा अगर आप भी पुलिस में भरती होना चाहते चंडिगर पुलिस विभाग में अगर आप भरती होना चाहते तो आप भी अपनी तयारी शुरू कर दीजिए क्योंकि चंडिगर पुलिस में नए 953 जो कॉंस्टेबल है वो भरती किये जाएगे और ये भर्तिया जल्द ही यानि कि 31 मार्श 2023 से पहले ये भर्तिया होने की उम्मीद जताई जा रही है भर्ति को लेकर जल्द ही नौटिफिकेशन भी जारी कर दिया जाएगा चंडिगड़ पुलिस में नौकरी पाने की चाहत वालों के लिए खुशखबरी है जो पुलिस भी भाग में जो काम करना चाहते हैं उनके लिए खुशखबरी है कि चंडिगड़ पुलिस में 13 साल बाद भर्तिया निकलिये और चंडिगड़ पुलिस के Constable पर 959 Constable जो है वह भरती किये जाएगी और जो चंडिगड के यूटी के जो प्रशासक है BL पुरोहिक जो है उन्होंने Constable भरती को लेकर भी सहमती जिताईए वहीं अगर इस भरती की अगर नोटिफिकेशन की बात की जाए तो नोटिफिकेशन भी जल्द ही जारी कर दी जाएगी यानि कि अगर आप चंडिगड पुलिस में अगर भरती होना चाते हैं तो आप अपनी तैयारिया शुरू कर दीजिए भरती जल्द ही होने वाली है भरती के लिए चंडीगड पुलिस में भरती होने वालों के लिए खुश खबरी है युवाओं के लिए खुश खबरी है कि चंडीगड पुलिस में 13 साल बाद भरतिया निकली है और 959 नए कॉंस्टेबल चंडीगड पुलिस में भरती किये वाले हैं वही इसमें आवेदर नहीं कर पाये बलकि जितनेवी देश बगार बं़स्टी होना चाहते हैं पुलिस भी भाग में हम उसके लिए बरतिया निकल चुकत भ्रतिया जल्द ही लिए नोटिफिकेशन जारी कर दी जाएगी यानि कि 953 पजो है वो Constable के भरे जाएंगे चंडिगर पुलिस यानि कि युवाओं के लिए ये बहुती बड़ी खबर है खुश खबरी है युवाओं के लिए क्योंकि 13 साल बाद चंडिगर पुलिस में भरतिया निकली है और कुलिस भी भाग में 959 Constable भरति किये जाएंगे हाली में सेक्टर 26 पुलिस लाइन में एक रेजिंग डेप अपरेट में भी जो चंडिगर के डीजीपी है उन्होंने भी इस Constable भरति का एलान किया था और इसके बाद में अगर यहां के प्रशासक की अगर बात की जाए यूटी के प्रशासक बियल पूरोहित की अगर बात की जाए तो उन्होंने भी इस Constable भरति को लेकर सहमती जताईए और इसको लेकर जल्द ही नोटिफिकेशन भी जारी कर दी जाएगी अगर हम बात करें तो 31 मार्च 2023 यानि कि मार्च महीने से पहले पहले यह भरतियां हो जाएगी अगर आप भी चंडिगर पुलिस में भरति होना चाहते हैं तो अपनी तयारिया शुरू कर दे इससे पहले अगर हम बात करें तो चंडिगर पुलिस में 49 ASI पदों के लिए भी भरति चल रही है जिसमें कि 18 से 25 साल के यूवक और यूवतिया इन पदों के लिए आवेदन किया है यानि कि सरकारी नियमों के तो है 3 साल की छूट इसमें OBC वालों को SC और ST के लिए 5 साल की आयो सीमा दे दी मतलब छूट आपको मिल जाएगी ASI के पद भी जो है वो चंडिगर पुलिस द्वारा भरे जारे वहीं अगर कॉंस्टेबल पद की बात की जाए तो कॉंस्टेबल पद के लिए भी आवेदन जल्द ही शुरू हो जाएगा यानि की नोटिफिकेशन जो है वो जल्द ही जारी कर दिया जाएगा यानि आप भी अगर इच्चुक है जितने भी यूवा है यूवतिया है अगर वो इच्चुक है चंडिगर पुलिस में भरती होने में तो कॉंस्टेबल के 959 पद जल्द ही भर दिये जाएगे जिसके लिए 31 मार्स 2023 से पहले भरती होने की उमीद जताई जा रही है चंडिगर के प्रशासके बियल पुरोहित उन्होंने भी भरती को लेकर सहमती जताई है और भरती को लेकर जल्द ही नोटिफिकेशन भी जारी कर दी जाएगी यानि की चंडिगर पुलिस विभाग में हम कह सकते हैं की भरतीयों का पिटारा खुला है और ये 13 साल बाद भरतिया इस समय हो रही है झाल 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 झाल